जय हिंद, welcome to success एक JID. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके Navy tradesman की भर्ती के बारे में, और यहाँ पर जो डिस्कशन हम करेंगे वो आपकी दोनों ही भर्तियाँ 2019 वाली और 2021, इन दोनों भर्तियों के बारे में हम आपको कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट पॉइंट बताने वाले हैं। अगर आपने पिछले भर्तियों का 19 या फिर 21 की भर्ती का एग्जाम दिया था, या फिर आप आगे आने वाले टाइम में नेवी की भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। यहाँ से कुछ आपको ऐसी बातें हैं जो कि आपको काम आने वाली हैं। तो यहाँ पर आपके डीवी के बारे में, आपके स्कोर के बारे में, आपकी waiting list के बारे में, नई भर्ती के बारे में, यहाँ पर बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि आपके भर्ती के बारे में बहुत ही इंटरेस्टेड और आपके चौंकाने वाली हैं। तो चलिए सारी बातें डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा, जो भी डाटा आपको हम बताने वाले हैं वो बिल्कुल आपका ऑफिशियल है, चाहे आप खुद आरटीआई लगा सकते हैं और इन सारी बातों को यहाँ पर आप ऑफिशियली देख सकते हैं जो आपको हम यहाँ पर बताने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम आपकी जो साल 2021 में आपकी भर्ती आई थी Navy tradesman की, इसके बारे में। यहाँ पर आप सभी जानते हैं कि इसका जो एग्ज़ाम है, जो आपका रिजल्ट है और साथ ही साथ जो आपका डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपका स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर आपको जो साउथर्न कमांड है इसका डीवी का कॉल लेटर या फिर आपके पास ईमेल भी आ चुकी होगी। और यहाँ पर आपके जो अदर जो कमांड है, ईस्टर्न कमांड है, वेस्टर्न कमांड है, इनका भी आपका शेड्यूल जल्दी ही जारी होने वाला है, जिसकी डिटेल आपको हम पहले भी दे चुके हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिएगा, अगर बात करें कि 2021 की भर्ती का आपका डीवी का जो प्रोग्राम है वो आपका कंप्लीट होने के बाद इसकी Joining आपकी कब तक करवा दी जाएगी, तो यहाँ पर आप लोग ये मान के चलिएगा कि आपका जो फरवरी है ना, इसमें शायद आपको डीवी के प्रोग्राम में थोड़े मोटे चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। और क्यों देखने को मिल सकते हैं ये चीज़ आपको हमने बार बार बताई है, मात्र आपके COVID-19 की वजह से। तो यहाँ पर ये मान के चलिए कि फरवरी में नहीं बल्कि मार्च में आपका जो है डीवी बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। और यदि मार्च के लास्ट में, मार्च की मिड में आपका डीवी कंप्लीट हो जाता है तो वहाँ पर अप्रैल के बाद आपके Joining है ना वो आपकी स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर आप ये मान के कि आपकी मई में जो है ना, मई साल 2022 में आपके Navy tradesman भर्ती साल 2021 जो Joining है ना वो आपकी करवा दी जाएगी। ठीक है जी। अब हम बात करते हैं कुछ आपके ऐसे पॉइंट जो कि आपकी 2021 के भर्ती के बारे में आपके चौंकाने वाले सामने आए हैं। कौन कौन से पॉइंट हैं? सबसे पहले आपको जो कट ऑफ है वो तो आपको मैंने पहले भी बता दी थी, लेकिन एक बार फिर से बताते हैं कि आपको जो ऑफिशियल कट ऑफ बनी है आपके साल 2021 के भर्ती की वो क्या बनी है।
तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि आपके जो यूआर कैटेगरी है उसकी कट ऑफ कितनी रही है साल 2021 के भर्ती की, तो वो आपकी रही है 92 बानवे। किस कैटेगरी की? UR category, unreserved general category. Then अगर हम बात करें आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो वो कट ऑफ आपकी रही है 76 छिहत्तर कट ऑफ आपकी साल 2021 की भर्ती की रही है। वहीं अगर बात करें आपके जो एससी कैटेगरी है उसकी कितनी कट ऑफ रही है, तो वो आपकी रही है 76 छिहत्तर कट ऑफ, यानी कि आपकी ए डब्ल्यू एस और एस सी कैटेगरी दोनों की कट ऑफ आपकी सेम रही है। वहीं बात करें आपकी जो एस टी कैटेगरी है उसकी कितनी कट ऑफ रही है, तो वो आपकी रही है 71 इकहत्तर कट ऑफ आपकी बनी है एस टी कैटेगरी की। और बात करें आपकी ओबीसी कैटेगरी, तो इसकी जो कट ऑफ बनी है वो बनी है आपकी 89 नवासी कट ऑफ आपकी इस भर्ती में आपको देखने को मिली है। तो अगर यहाँ पर हम बात करें कि इन सभी में आपका जो स्कोर है वो आपको कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पर मात्र आपका एक ही जो है वे है आपका स्कोर पता करने का, वो है आपका आरटीआई। आप लोग आरटीआई लगाकर आपका स्कोर कितना रहा है, आप लोग कितने नंबर से अपने सिलेक्शन से पीछे रहे हैं, वो आप लोग चेक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ आपके ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका स्कोर आपका इस कट ऑफ के बराबर था, लेकिन फिर भी उनका नाम नहीं आया। तो इसके बारे में क्या कुछ पॉइंट हैं वो आप सुनिएगा। तो यहाँ पर अगर आपका ऐसा केस बन जाता है जहाँ पर आपके दो कैंडिडेट हैं उनका स्कोर आपका बराबर है, तो इस सिचुएशन में जो सबसे पहले आपकी प्रायोरिटी दी जाएगी वो उसको दी जाएगी जिसकी एज ज़्यादा होगी, यानी कि जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसको पहले प्रेफरेंस दी जाएगी आपके सिलेक्शन के लिए। अगर यहाँ पर दो ऐसे कैंडिडेट जिनका स्कोर बराबर रह जाता है। अब चलिए मान लेते हैं कि आपकी जो स्कोर की और आपकी जो एज लिमिट की काउंटिंग है वो दोनों की आपकी बराबर हो जाती है, तब किसको प्रीफर किया जाएगा? तब उसको प्रीफर किया जाएगा जिसका जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर है वो आपका देखा जाएगा। जैसे कि सबसे पहले ए, फिर बी, सी, डी। अगर किसी का नाम अमन है तो उसको पहले प्रायोरिटी दी जाएगी आपके, ये माने कि अगर किसी का नाम है ओम है, ओके। तो इस प्रकार से यहाँ पर सबसे पहले एज लिमिट को जो है काउंट किया जाता है, उसके बाद किसको काउंट किया जाता है? अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर को। अगर ये दोनों चीज़ भी आपकी सेम रह जाती हैं तब आपको प्रीफर किया जाता है जो आपकी हायर क्वालिफिकेशन होती है, यानी कि किसके पास हायर क्वालिफिकेशन है, दसवीं को छोड़कर आईटी को छोड़कर, जो आपकी एसेंशियल और आपकी टेक्निकल क्वालिफिकेशन है उसको छोड़कर जिसके पास हायर क्वालिफिकेशन होती है उसको यहाँ पर प्रेफरेंस दी जाती है। कब दी जाती है? जब यहाँ पर आपके दो जो आपके कैंडिडेट होते हैं उनका स्कोर आपका सेम रहता है। अब जो आपके साल 2021 की भर्ती है उसमें आपके कुछ ऐसे डाटा है जो कि आपको पता होना चाहिए ताकि आपकी जो भर्ती हुई है अगर आपने एग्जाम दिया है या फिर आप आगे आने वाले भर्ती के एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना होगा। और वो क्या चीज़ें हैं कि आपकी जो यूआर कैटेगरी होती है ना, आपके अनरिजर्व्ड जनरल कैटेगरी, तो उसमें जितने भी आपकी अदर रिजर्व कैटेगरी होती हैं, कौन कौन सी, S C, S T, O B C, E W S, physical handicapped, इन सभी का स्कोर अगर उनकी जो कैटेगरी कट ऑफ होती है ना, अगर वो अपनी कैटेगरी से हाई स्कोर यहाँ पर अटेम्प्ट करती हैं तो उनको जनरल में काउंट कर लिया जाता है। तो यहाँ पर जो टोटल आपकी वैकेंसी थी साल 2021 में सभी कैटेगरी के, तो उन कैटेगरी में से आपके ऐसे बच्चे जो अपनी कैटेगरी को छोड़कर जनरल में काउंट हुए हैं, उन्होंने अपनी कैटेगरी कट ऑफ से हाई कट ऑफ यहाँ पर जो है वो हासिल की है, तो वो कितने बच्चे हैं वो सुनिएगा। वो आपकी देखिएगा जो ओबीसी कैटेगरी है उसके यहाँ पर टोटल एक सौ अट्ठानवे यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि आपके यूआर में काउंट हुए हैं जनरल कैटेगरी में, कौन से ओबीसी कैटेगरी के। वहीं बात करें आपके जो एससी कैटेगरी है उसके कितने काउंट हुए हैं, तो टोटल आपके 24 ऐसे कैंडिडेट हैं एससी वाले जो कि यहाँ पर काउंट हुए हैं जनरल में। वहीं बात करें एसटी कैटेगरी की, तो एसटी कैटेगरी के देखिएगा टोटल आपके 16 ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि आपकी यूआर में काउंट हुए हैं। और वहीं बात करें आपकी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की, तो ई डब्ल्यू एस के टोटल आपके 25 ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि आपके काउंट हुए हैं यूआर कैटेगरी में। तो यहाँ से आपको एक चीज़ है, ये एक फ़ायदा मिल सकता है आपकी कैटेगरी का कि यहाँ पर अगर आपकी रिजर्व कैटेगरी है और वहाँ पर आप लोग अपनी कैटेगरी से हाई कट ऑफ पार कर लेते हैं तो वहाँ पर आपको किस में काउंट किया जाएगा, यूआर कैटेगरी में। इसका सबसे बड़ा नुकसान किसको होगा, यूआर वालों को। तो ये आपकी कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी चाहिए। अब चलिए बात करते हैं कि आपके साल 2021 की भर्ती में जो आपका हाईएस्ट स्कोर रहा है ना, वो आपका कितना रहा है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपकी यूआर कैटेगरी की। तो आपके जो जनरल कैटेगरी है ना, उसका साल 2021 में आपका जो हाईएस्ट स्कोर रहा है वो है आपका सौ बटे सौ। हाँ जी, शायद आपको विश्वास न हो, लेकिन आपकी यूआर कैटेगरी का जो सबसे आपका हाईएस्ट स्कोर है, सबसे ज़्यादा स्कोर है, वो आपका सौ में से सौ गया है। अब ये चीज़ आपकी पॉसिबल हो भी सकती है, ऐसा मत सोचिए कि पॉसिबल नहीं हो सकती। और क्यों हो सकती है पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पर आपके एग्जाम में एक तो नेगेटिव मार्किंग नहीं थी और दूसरा रीज़न कि आपका जो एग्जाम का लेवल था ना, वो भी आपका ईजी लेवल था। तो आपकी नेगेटिव मार्किंग न होने की वजह से यहाँ पर आपका जो है कोई भी ऐसा जो एग्जाम का लेवल है जो कि आपका टफ माना जाए, वो आपका एग्जाम में नहीं देखा गया था। तो इनकी वजह से शायद आपका स्कोर है सौ बटे सौ जा सकता है। वही बात करें आपकी जो अगली कैटेगरी है ओबीसी कैटेगरी, उसकी जो यहाँ पर एक हाई स्कोर की वैल्यू है वो है आपकी सौ में से नाइन्टी नाइन निन्यानवे, यानी कि इनमें ओबीसी वाला एक ऐसा कैंडिडेट जिसका सबसे ज़्यादा स्कोर है वो आपका 99, और ये संख्या आपकी एक भी हो सकती है, पचास भी हो सकती है और आपकी सौ भी हो सकती है। ओके, लेकिन ये आपकी बात है आपके हाईएस्ट स्कोर की। वही बात करें आपके एससी कैटेगरी की, तो आपके एससी के जो हाई स्कोर की वैल्यू है वो है आपकी नाइन्टी एट अट्ठानवे। ओके, बात करें एसटी कैटेगरी की, तो वो है आपके टोटल देखिएगा 99 निन्यानवे आपके जो यहाँ पर टोटल हाई स्कोर की वैल्यू है वो आपकी एसटी कैटेगरी की। बात करें ई डब्ल्यू एस की तो वो है आपके टोटल नाइन्टी टू बानवे। किस कैटेगरी के? आपकी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की। तो टोटल आपकी देखिएगा यहाँ पर जो हाई स्कोर आपका बन जाता है तो आप लोग खुद देख सकते हैं कि सौ में से सौ भी आप नंबर ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा आपके साल 2021 के भर्ती के जो भी आपके इम्पोर्टेंट जानकारी थी वो सारी बातें आपको हमने बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बता दी हैं। अब अगर हम बात करें कि आपकी इससे पीछे जो भर्ती आई थी साल 2019 में, उसका क्या कुछ आपका स्टेटस है जो कि आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ है, यदि आप लोग 2019 के भर्ती की Waiting List का इंतज़ार कर रहे हैं तो अब आपको इंतज़ार नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर पहले ही आपके साल 2019 की भर्ती की जो Waiting List है ना वो आपके आउट हो चुकी है और अब कोई भी आपकी Waiting List नहीं आने वाली साल 2019 की भर्ती की। तो अगर यहाँ से आपको एक आशा है कि आपका Waiting List में नाम आ सकता है और लिस्ट में, तो वो अब आपको आशा छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ अब नेवी ने ऑफिशियली आपके आउट कर दी है। वही बात करें देखिएगा आपके साल 2019 के भर्ती की जो Waiting List आई थी ना, उसमें टोटल जो आपके बच्चे बुलाए गए थे वो थे टोटल आपके 125। कितने बुलाए गए थे? 125 आपके ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि आपके डीवी के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए गए थे। लेकिन 125 में से मात्र आपके 45 ऐसे बच्चे हैं जो कि आपके डीवी के लिए पहुंचते हैं, मात्र 125 में से 45 से। तो यहाँ से अब आपको सबसे बड़ा फायदा किन को होगा? सबसे बड़ा फायदा उनको होगा जो आपकी अगली भर्ती की नेक्स्ट वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं। और फ़ायदा कैसे होगा? तो यहाँ पर जितनी वैकेंसी आपकी खाली रहती है ना, या फिर आपके आगे आने वाला टाइम में जो वैकेंसी आपकी ऐड होती हैं, तो उनकी संख्या, वैकेंसी की संख्या आपकी बढ़कर आती है यदि वैकेंसी आपकी पिछली भर्ती में खाली रह जाती हैं। तो यहाँ से सबसे बड़ा फ़ायदा आपको मिलने वाला है किनको? अब जो आपके नेक्स्ट वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं उनको। तो अगर बात करें कि आपके नेक्स्ट वैकेंसी कब तक आ सकती है, तो यहाँ से अगर हम नेवी की प्रोसेस देखें, सबसे पहले सत्रह में, फिर उन्नीस में, फिर इक्कीस में, तो अब आप ये मानकर चलिएगा कि आपके साल 2023 में जो है ना Navy tradesman की भर्ती आने वाली है। और मेरी बात ध्यान से सुनिए, चाहे आपके Navy tradesman के एग्जाम की बात हो, मुंबई के एग्जाम की बात हो, आपके रिजल्ट की बात हो, या फिर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात हो, या फिर उन्नीस की भर्ती की Waiting List की बात हो, जो भी जानकारी आज तक अभी तक आपको हमने दी है ना बिल्कुल सही साबित हुई है। और वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो भी बातें आपको हम बताते हैं बिल्कुल ऑथेंटिक बताते हैं, जो कि हमारी बिल्कुल सही साबित होती हैं। और एक चीज़ और सुनिएगा कि यहाँ पर जो आपके अगली भर्ती आने वाली है ना, वो आपके साल 2023 में आएगी। कब आएगी? साल 2023 में। और वो इसलिए आएगी क्योंकि 2022 के लास्ट तक यहाँ पर जो प्रोसेस आपकी कंप्लीट होगी वो आपके साल 2019 की भर्ती की, सॉरी 21 के भर्ती की आपकी डीवी मेडिकल Joining वगैरह सब कंप्लीट होकर। ओके, तो साल 2023 में और कब आएगी ये भी सुन लीजिए। तो साल 2023 के अप्रैल से पहले पहले आपकी भर्ती Navy tradesman की आ जाएगी, ये बात भी बिल्कुल कंफर्म है। फिर से बताता हूँ, साल 2023 में वो आपके जनवरी, फरवरी, मार्च कभी भी आ सकती है, लेकिन फरवरी से पहले पहले आपके साल 2023 के Navy tradesman की भर्ती आ जाएगी, ये बिल्कुल कंफर्म है। ठीक है जी, तो ये थी जानकारी आपकी Navy tradesman की भर्ती के बारे में। आपके 19 की भर्ती के बारे में कोई waiting list आपकी नहीं आने वाली है और waiting list आने पर भी वैकेंसी आपकी खाली जा चुकी हैं। दूसरी चीज़, आपके किसकी भर्ती के बारे में कुछ ऐसी बातें जो यहाँ पर बिल्कुल आपको पता होना चाहिए, अलग-अलग पॉइंट, अलग-अलग बातें आपको हमने बता दिया और अगली वैकेंसी कब आने वाली है वो भी डिस्कस हमने कर लिया है। तो ये थी जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जुड़े रहिएगा। जय हिंद।